दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज जो ये ट्रीटमेंट मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट है। इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट में हम लिक्विड फॉर्म में रबड़ का उपयोग करते हैं, साथ ही पूरी सतह और संरचना पर ग्लास फाइबर में सीट जाली भी बिछाते हैं। किसी भी प्रकार की सतह या संरचना को जलरोधी बनाने के लिए Waterproofing का काम किया जाता है। Waterproofing एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। आपकी बिल्डिंग नई हो या पुरानी हो, पुराने से पुराना लेंटर हो, गाटर टुकड़ी वाली छत हो, छत पर ब्रिक लगी हुई हो, सीलन, Seepage, लीकेज से बचने के लिए किसी व्यक्ति विशेष के मतानुसार आप अपनी छत पर टाइल्स, मार्बल, पत्थर लगवा चुके हो या टिन शेड हो, सीमेंट की शेड हो, इन सभी प्रकार की छतों में total seven coating waterproofing treatment का काम करवा लेते हैं तो आपकी छत का टपकना, छत पर दरार, छत से पानी का रिसाव, सीलन, Seepage, लीकेज आदि की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। Seven coating waterproofing treatment में पॉलीमर के साथ तीन और रबड़ के साथ चार कोटिंग की जाती है। ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों मेरे चैनल पर विजिट भी कर सकते हैं, मुझे कॉल और व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। धन्यवाद।